नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
jssc CGL परीक्षा 21 और 22 सितंबर को नोटिस जारी। Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग Jharkhand सामान्य स्नातक योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 का आयोजन 21 सितंबर और 22 सितंबर 2024 को करेगी। इसके लिए मंगलवार को जेएसएससी में नोटिफिकेशन जारी किया गया है। मालूम हो कि जेएसएससी द्वारा इस परीक्षा का आयोजन बीते 28 जनवरी और 4 फरवरी को होना था। 28 जनवरी को परीक्षा का आयोजन किया गया था, लेकिन इसका प्रश्न पत्र लीक हो गया था, जिसके बाद विरोध प्रदर्शन के बाद परीक्षा को रद्द कर दिया गया था। वहीं पहले सचिवालय सहायक परीक्षा का आयोजन अगस्त माह के तीसरे सप्ताह में आयोजित की जानी थी, पर कुछ दिन पहले ही एग्जाम का नया शेड्यूल आउट हुआ, जिसमें परीक्षा को सितंबर के अंतिम सप्ताह में ली जाने की बात कही गई थी। छात्रों ने परीक्षा तिथि आगे बढ़ाने को लेकर रोष भी जताया था। Jharkhand डीजीपी का निर्देश, नक्सलियों की अवैध उगाही पर लगाए रोक। Jharkhand पुलिस मुख्यालय मंगलवार को डीजीपी अनुराग गुप्ता ने नक्सली और स्प्लिंटर ग्रुप को लेकर समीक्षा बैठक की है। इस दौरान डीजीपी ने सभी जिलों के एसपी को निर्देश दिया है कि नक्सलियों के द्वारा की जा रही वसूली पर रोक लगाए, ठोस रणनीति बनाकर राज्य को नक्सल मुक्त करे। बैठक के दौरान आईजी स्पेशल ब्रांच ने सभी सक्रिय नक्सली और नक्सली संगठन से जुड़ी गतिविधियों और स्प्लिंटर ग्रुप के बारे में जानकारी दी है। श्री अनुराग गुप्ता डीजीपी Jharkhand की अध्यक्षता में राज्य एवं केंद्रीय अर्धसैनिक बलों के वरीय पदाधिकारियों के साथ वर्तमान नक्सली परिदृश्य पर समीक्षा बैठक आयोजित की गई है। समीक्षा बैठक के दौरान डीजीपी ने राज्य के विभिन्न जिलों में कार्यरत पिकेटों की वर्तमान संख्या की स्थिति और उसकी आवश्यकता, सभी महत्वपूर्ण नक्सली और स्प्लिंटर समूहों के प्रोफाइल का रख रखाव, यदि कोई महत्वपूर्ण नक्सली जो जमानत पर रिहा हुआ हो उसकी गतिविधि पर नजर बनाए रखने और पुलिस पोस्टों का सुरक्षा ऑडिट का निर्देश दिया है। अंतर्राष्ट्रीय सुब्रतो कप फुटबॉल प्रतियोगिता अंडर 17 बालिका वर्ग में Jharkhand टीम चैंपियन। दिल्ली के डॉक्टर अंबेडकर स्टेडियम में आयोजित तिरसठवीं अंतर्राष्ट्रीय सुब्रतो कप अंडर 17 बालिका वर्ग फुटबॉल प्रतियोगिता में Jharkhand की टीम चैंपियन बनी है। फाइनल मुकाबले में Jharkhand टीम शानदार प्रदर्शन करते हुए बांग्लादेश को 4-1 के अंत से पराजित कर चैंपियन बनी। बता दें, Jharkhand की ओर से फाइनल मुकाबले में संजना उरांव ने 2 गोल और उर्वशी कुमारी और बबीता कुमारी ने एक एक गोल किया है। इस मुकाबले में बांग्लादेश ने केवल एक गोल किया। टूर्नामेंट की बेस्ट प्लेयर का पुरस्कार Jharkhand की ललिता बोनपाई को और टूर्नामेंट की बेस्ट गोलकीपर का पुरस्कार अनीसा उरांव को दिया गया। बता दें कि सभी Jharkhand राज्य खेल प्रोत्साहन सोसाइटी की खिलाड़ी हैं। Jharkhand की बेटियों के शानदार प्रदर्शन और टीम की जीत पर राज्य के मुख्यमंत्री Hemant Soren ने पूरी टीम को बधाई दी है। सुब्रतो कप 2024 अंडर 17 बालिका वर्ग प्रतियोगिता में अपराजेय रहते हुए Jharkhand की बेटियों ने खिताब जीता। टीम ने पिछले मैचों में दिल्ली को 7-0 और गुजरात को 3-0, अरुणाचल प्रदेश को 13-0 और त्रिपुरा को 2-0 और हरियाणा को 4-2 से हराकर अपनी मजबूती छाप छोड़ी थी।
Jharkhand में फिर एमआरपी से ज़्यादा पर बिक रही शराब। राज्य में शराब की बिक्री में अनियमितता फिर आरंभ हो गई है। एमआरपी से अधिक कीमत पर शराब की बिक्री हो रही है। यह शिकायत सिर्फ रांची ही नहीं बल्कि सभी जिलों में है। आए दिन दुकानदारों से ग्राहकों की नोक-झोंक भी होती रहती है। दुकानदारों में कार्रवाई का कोई भय भी नहीं है। वे अब खुलकर बोलने लगे हैं कि उन्हें छः से आठ महीने तक से वेतन नहीं मिल रहा है। दुकान का किराया, एसी, फ्रिज के चलते बिजली का बिल आदि का भुगतान भी करना है। एमआरपी से अधिक वसूली नहीं करने पर परेशानी होगी। शराब के शौकीन ज़्यादा देर तक बहस करने के बजाय अधिक कीमत देकर शराब खरीद रहे हैं। बता दें, उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग के पूर्व सचिव मुकेश कुमार ने एमआरपी से अधिक वसूली करने वालों के विरुद्ध सख्ती की है और चेतावनी दी थी कि शिकायत मिलने पर प्लेसमेंट एजेंसी पर कार्रवाई करेंगे। उनके स्थानांतरण के बाद उत्पाद एवं मद्य निषेध विभाग मनोज कुमार नए सचिव बनाए गए हैं। रिम्स हॉस्पिटल में जूनियर डॉक्टरों की हड़ताल। कोलकाता के RG KAR medical college की सेकेंड ईयर पीजी की ड्यूटी के दौरान दुष्कर्म के बाद हत्या की घटना के बाद रिम्स के जूनियर डॉक्टर एसोसिएशन ने मंगलवार को कार्य बहिष्कार कर दिया है, जिसके बाद रिम्स ओपीडी बंद करवा दिया। जूनियर डॉक्टरों और इंटर्न ने ओपीडी में बैठे सीनियर डॉक्टरों को भी ओपीडी बंद करवाने का आग्रह किया। इस कार्य बहिष्कार में आईएमए Jharkhand के डॉक्टरों ने भी हिस्सा लिया। इसके बाद सभी सीनियर और जूनियर डॉक्टर रिम्स के रेमिनसन हॉल में एकजुट हुए और डॉक्टरों की सुरक्षा व कोलकाता में हुए घटना पर आरोपी की सजा दिलाने को लेकर नारेबाजी की है। इसी बीच डॉक्टरों ने रिम्स की सुरक्षा पर भी सवाल उठाया है और प्रबंधन को मांग पत्र सौंपा, जिसमें रिम्स अस्पताल से लेकर हॉस्टल तक की सुरक्षा बढ़ाने को कहा गया है। लोकसभा चुनाव के मुद्दों को जारी रखेगी कांग्रेस। Jharkhand प्रदेश कांग्रेस के प्रभारी गुलाम अहमद मीर ने जाते जाते यह तय कर दिया है कि कांग्रेस लोकसभा चुनाव के दौरान उठाए गए मुद्दों को अभी जिंदा रखेगी। कांग्रेस का मानना है कि अभी अभी समाप्त हुए लोकसभा चुनाव में पार्टी की ओर से उठाए गए मुद्दों को जारी रखते हुए जीत के फार्मूले को जारी रखा जाए। प्रदेश कांग्रेस प्रभारी ने कहा है कि इन्हीं मुद्दों के बूते हमें केंद्र में बड़ी ताकत के साथ लौटने का मौका मिला है और आगे भी ये मुद्दे पार्टी के लिए कारगर साबित होंगे। पार्टी विभिन्न स्तरों पर भाजपा को एक्सपोज करते हुए अपने बूते चुनावी मैदान में उतरेगी। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष राजेश ठाकुर ने इसी कड़ी में सभी जिला अध्यक्षों से संभावित उम्मीदवारों का बायोडाटा मांगा है ताकि उम्मीदवारों का चयन करते हुए उन्हें मुद्दों की विशेष ट्रेनिंग दी जा सके। Jharkhand सैप में पाँच सौ पैंसठ सेवानिवृत्त सैनिकों की होगी बहाली। स्पेशल ऑक्सिलरी पुलिस सैप में पाँच सौ पैंसठ सेवानिवृत्त सैनिक बहाल किए जाएंगे। पुलिस मुख्यालय ने इससे संबंधित विज्ञापन जारी कर दिया है। जारी विज्ञापन के अनुसार भूतपूर्व सैनिकों को इसमें विभिन्न पदों पर संविदा के आधार पर बहाल किया जाएगा। सैप वन टाटी सिलवे व सैप टू जमशेदपुर के लिए बहाली होनी है। वर्तमान में दोनों वाहिनियों का कार्यकाल इकतीस मई दो हज़ार सत्ताईस तक विस्तारित है। इच्छुक सेवानिवृत्त भूतपूर्व सैनिकों के लिए रांची के डोरंडा स्थित कैंप वन में सत्ताईस, अट्ठाईस व उनतीस अगस्त को साक्षात्कार होगा।
बांग्लादेशी घुसपैठियों की सूचना देने को हेल्पलाइन नंबर होगा जारी। साहिबगंज जिले में बांग्लादेशी घुसपैठी की शिकायतों को लेकर जिला प्रशासन सख्त है। मतदाता सूची के माध्यम से इन दिनों घुसपैठियों की खोज का काम जोरों से चल रहा है। हालाँकि अब तक एक भी घुसपैठिया चिन्हित नहीं किए जा सके हैं। इसी क्रम में अब जिला प्रशासन घुसपैठियों की सूचना देने के लिए हेल्पलाइन नंबर जारी करने का निर्णय लिया है। इस नंबर पर कोई भी व्यक्ति घुसपैठियों के बारे में सूचना दे सकता है। शिकायत करने वालों की पहचान गुप्त रहेगी। शिकायतों की जिला प्रशासन अपने स्तर से जांच कराएगा। अगर शिकायत सही निकली तो घुसपैठियों पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। वहीं Jharkhand हाईकोर्ट ने दानियल दानिश द्वारा 2022 में दर्ज एक याचिका की सुनवाई करते हुए 3 जुलाई 2024 को संताल परगना के सभी उपायुक्तों को घुसपैठियों को चिन्हित कर उन्हें वापस भेजने की कार्रवाई करने को कहा है। लोहरदगा में आसमानी बिजली गिरने से दो की मौत, तीन घायल। लोहरदगा जिले के कैरो और कुड्डू थाना क्षेत्र में वज्रपात की चपेट में आने से एक महिला और एक युवक की मौत हो गई है। वहीं घटना में दो महिलाएं गंभीर रूप से घायल हो गई। घायल महिलाओं को इलाज के लिए लोहरदगा सदर अस्पताल में भर्ती कराया गया, जहां पर महिलाओं का इलाज चल रहा है। बताया जाता है कि लोहरदगा जिले के कैरो थाना क्षेत्र के नगड़ा गांव में वज्रपात की चपेट में आने से एक महिला की मौत हो गई है। वहीं गांव की ही एक महिला गंभीर रूप से घायल हो गई। नगड़ा गांव में धान रोपनी के दौरान बारिश के साथ हुए वज्रपात की चपेट में आने से गुलाब महली की पत्नी उर्मिला देवी की मौत हो गई है। वहीं प्रयाग उरांव की पत्नी देवंती देवी गंभीर रूप से घायल हो गई है। एनसीसी कैडेट की राष्ट्र निर्माण में अहम भूमिका। केंद्रीय रक्षा राज्य मंत्री संजय सेठ मंगलवार को नई दिल्ली के लाल किला परिसर में एनसीसी एवं एनएसएस वॉलंटियर द्वारा अठहत्तरवें स्वतंत्रता दिवस के पूर्व आयोजित उत्सव कार्यक्रम में शामिल हुए। केंद्रीय रक्षा राज्य मंत्री संजय सेठ ने कहा है कि स्वतंत्रता दिवस देश की आज़ादी के लिए अपने जीवन का बलिदान देने वाले वीर सपूतों को याद करने एवं उन्हें श्रद्धांजलि देने का भी अवसर प्रदान करता है। हमें अपने वीर सैनिकों पर गर्व है। देश हमारे वीर सैनिकों के बलिदान और त्याग को कभी भूल नहीं सकता। वहीं केंद्रीय रक्षा राज्य मंत्री संजय सेठ ने कहा है कि एनसीसी एवं एनएसएस के कार्यों को भुलाया नहीं जा सकता। एनसीसी के कैडेट हर विपरीत परिस्थितियों में साथ खड़े रहते हैं, चाहे कोरोना के समय जरूरतमंद लोगों की सेवा की बात हो या देश में आपदा हो या राष्ट्रीय स्वच्छता अभियान हो। Jharkhand में आज भारी बारिश का अलर्ट। Jharkhand में फिलहाल बारिश होती रहेगी। मंगलवार को राजधानी रांची में दोपहर में मौसम ने करवट ली है और झमाझम बारिश हुई। कुछ ही देरी में ग्यारह जिलों में बारिश हो सकती है। वज्रपात की भी आशंका है और मौसम विभाग ने अलर्ट भी जारी कर चेतावनी दी है। बता दें, बुधवार को भारी बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। Jharkhand में 14 अगस्त को भारी बारिश का आसार है। कहीं कहीं वज्रपात भी हो सकता है। राज्य के पश्चिमी, दक्षिण पश्चिमी और निकटवर्ती मध्य भागों में कहीं कहीं भारी वर्षा भी हो सकती है। मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी किया है और 19 अगस्त तक लगभग सभी स्थानों पर हल्के से मध्य दर्जे की बारिश की संभावना जताई है। बता दें, Jharkhand के ग्यारह जिलों में कुछ ही देरी में मौसम के मिजाज बदल सकता है।
मानव हाथी संघर्ष के समाधान के लिए वैज्ञानिक प्रबंधन जरूरी। Jharkhand के स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता मंत्री बैद्यनाथ राम ने कहा है कि हाथी न केवल वन्य प्राणी है, बल्कि भारतीय संस्कृति में भी पूजनीय हैं। हमारे देश में सदियों से मानव और वन्य प्राणी शांतिपूर्वक सह अस्तित्व में रहते आए हैं। फिर भी कुछ समय से मानव की आगे बढ़ने की प्रत्याशा ने दोनों प्रजातियों के बीच संघर्ष की स्थिति उत्पन्न कर दी है। इसके परिणाम स्वरूप अप्रिय स्थितियां उत्पन्न हो रही है और दोनों इससे दोनों पक्षों को जान माल की हानि हो रही है। हेमंत सरकार पर बरसे बाबूलाल, तेईस को आक्रोश रैली। भारतीय जनता पार्टी महानगर कार्यालय में भारतीय जनता युवा मोर्चा रांची महानगर अध्यक्ष रोमित नारायण सिंह के नेतृत्व में युवा आक्रोश रैली योजना सम्मेलन का आयोजन किया गया, जहां सरकार द्वारा किए गए वादों और वादा खिलाफी पर चर्चा की गई और युवा आक्रोश रैली की योजना पर विस्तार से चर्चा की गई। मौके पर बाबूलाल मरांडी ने कहा है कि 23 अगस्त को झारखंडी युवा मोराबादी मैदान में Hemant Soren से सालाना पाँच लाख रोजगार और बेरोजगार भत्ता का हिस्सा मांगा जाएगा। हम सम्मेलन के माध्यम से इस गठबंधन की सरकार को उखाड़ फेंकेंगे। इन पाँच सालों में इस राज्य सरकार ने सबको ठगने और लूटने का काम किया है। इस सरकार में युवाओं को रोजगार नहीं मिला, महिला व्यवसाय सुरक्षित नहीं है और कानून व्यवस्था भी चौपट है। इन सब का हिसाब लिया जाएगा। गढ़वा में महारानी अहिल्याबाई होलकर की प्रतिमा का अनावरण। पाल महासंघ के तत्वावधान में शहर के चीनिया मोड़ पर महारानी अहिल्याबाई होलकर की प्रतिमा अनावरण कार्यक्रम का आयोजन किया गया। मुख्य अतिथि स्थानीय विधायक सह सूबे के पेयजल स्वच्छता मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने महारानी अहिल्याबाई होलकर की प्रतिमा का अनावरण किया। कार्यक्रम में पलामू प्रमंडल के तीनों जिले एवं छत्तीसगढ़, यूपी के सीमावर्ती जिले से पाल समाज के लोग उपस्थित हुए। मंत्री मिथिलेश ठाकुर ने अहिल्याबाई होलकर की प्रतिमा का अनावरण कार्यक्रम में कहा है कि आज महारानी अहिल्याबाई होलकर जी की पुण्यतिथि भी है। हम सच्ची श्रद्धांजलि अर्पित करते हैं। Jharkhand में 200 यूनिट मुफ्त बिजली आज से। Jharkhand बिजली वितरण निगम के घरेलू उपभोक्ताओं को 200 यूनिट फ्री बिजली का लाभ दिया जाएगा। राज्य में घरेलू उपभोक्ताओं की मीटर रीडिंग बुधवार से शुरू हो जाएगी। इसके साथ ही 200 यूनिट मुफ्त बिजली योजना का लाभ भी मिलने लगेगा। जिन उपभोक्ताओं का जुलाई माह का मीटर रीडिंग 200 यूनिट से कम होगा, उन्हें किसी प्रकार का बिल नहीं देना होगा। ऐसे उपभोक्ताओं को बिल में भुगतान शून्य लिखा होगा। यह भी अंकित रहेगा कि उनका बिल कितना हुआ, लेकिन सरकार ने इसकी भरपाई कर दी है। ऊर्जा विभाग के संकल्प के अनुसार शहरी या ग्रामीण क्षेत्र के वैसे सभी उपभोक्ता जो 200 यूनिट तक बिजली खपत करते हैं, उन्हें मुफ्त बिजली का लाभ मिलेगा। वहीं रांची जिले में ऐसे पाँच पॉइंट तीन छः लाख से अधिक घरेलू उपभोक्ता हैं, जिनमें चार पॉइंट तीन तीन लाख उपभोक्ता हर माह लगभग 200 यूनिट तक बिजली का इस्तेमाल करते हैं।